अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सब ठीक होंगे और मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। तो आज का vlog शुरू कर रही हूँ मैं मॉर्निंग से। और सुबह में मैंने सबसे पहले मशीन लगा ली थी शहरी के बाद, और ये सभी कपड़े मैंने धो दिए हैं और ये सारे कपड़े मैंने सूखने के लिए डाल दिए हैं। और ये सारे कपड़े मैंने सामने वाली छत पे डाल दिए हैं सूखने के लिए। उसके बाद मैंने फिर से थोड़े कर्टन्स वगैरह धोए थे, आधे कर्टन्स धो लिए थे मैंने, आधे पर्दे धो लिए हैं और बाकी के अभी कुछ पर्दे बचे हुए हैं धोने के लिए। और जितने कपड़े थोड़े बहुत यहाँ रूम में सूखने के लिए डाल सकती थी यहाँ पर मैंने डाल दिए हैं, और बाकी मैंने सामने छत पर कपड़े डाल दिए हैं। और ये सारे पर्दे वगैरह, कुछ बेडशीट्स हैं इसमें एक दो, और ये सब मैंने टब में करके रख दिए हैं। इन्हें भी मैं सामने वाली छत पर डालूंगी। और मेरे पूरे कपड़े गीले हो चुके थे। और ये अभी गेहूं साफ़ करने के लिए रखा हुआ है, जो कि मुझे बिल्कुल भी टाइम नहीं मिला था गेहूं साफ़ करने के लिए। कोशिश करूँगी इंशाल्लाह आज ये भी काम मैं कर दूँ गेहूं साफ़ करने का। और मशीन मैंने बंद कर दी है और इसको अच्छे से साफ़ करके मैंने कवर ढक दिया है। और ये इसकी चेन फिर से ख़राब हो गई है, मैंने अभी इसको ठीक किया था बट ये फिर से ख़राब हो गई है। इसे करूँगी ठीक, थोड़ा टाइम मिलेगा तो इसको फिर से मैं ठीक करूँगी। और इसके बाद मैंने सीधा शाम को थोड़ा सा वीडियो ली थी कोफ्ते की, मैंने रेसिपी नहीं डाली है क्योंकि मुझे इतना टाइम नहीं मिला था, बाकी सारे काम करने थे और पारा वगैरह भी पढ़ना था। तो इंशाल्लाह फिर कभी मैं कोफ्ते की रेसिपी आपके साथ शेयर करूँगी। और ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनकर तैयार हुए थे, वाकई में बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार हुए थे। इंशाल्लाह ज़रूर इसकी रेसिपी आपके साथ शेयर करूँगी जल्दी। और ये देखने में इतने टेस्टी लग रहे हैं, उससे ज़्यादा ये खाने में अच्छे लग रहे थे, यमी लग रहे थे, बहुत ही मज़े के लग रहे थे। दिन में Itne saare kaam होते हैं कि पॉसिबल नहीं हो पाता है हर चीज़ की वीडियो बनाना, तो इसलिए मैं कोशिश करती हूँ वैसे ज़्यादातर कि मैं वीडियो बना पाऊँ, vlog बना पाऊँ। तो आगे चल के मैं आपके साथ शेयर करूँगी कि इस बीच में मैंने क्या क्या काम किए थे। इसके बाद मैंने कुछ क्लिप्स डाले हैं। दिन में ये नहा लिया था, उसके बाद में मैंने ये वाला सूट वेयर किया है जो बहुत ही ज़्यादा अच्छा लग रहा था, कंफर्टेबल था। और इसकी स्लीव्स इस टाइप की थी।
बलून बोलेंगे, बैल बोलेंगे, I don't know, but बहुत ही ज़्यादा प्यारी और कंफर्टेबल थी, लूज़ लूज़ सी, और सूट भी काफ़ी अच्छा लग रहा था। और ये इसका कपड़ा जॉर्जेट था, ये कॉटन नहीं है, बट इसका दुपट्टा बहुत ज़्यादा स्लिप हो रहा था, बहुत ज़्यादा स्लिप हो रहा था। इससे पहनकर काम करना बहुत ज़्यादा मुश्किल था, इसलिए जब भी मैं काम कर रही थी मैंने ये चेंज करके कॉटन का दुपट्टा पहना था, और जॉर्जेट के दुपट्टे पहनकर काम नहीं किया जा सकता है, बहुत ही ज़्यादा स्लिप करते हैं। और ये था मेरे सूट का लुक। और उसके बाद जो मैंने सारे कपड़े वॉश किए थे ये सारे सूख गए हैं। अब खाना खाने के फ़ौरन बाद मुझे इनको करना था फ़ोल्ड, जो कि बहुत ज़्यादा टाइम लगने वाला था इसमें भी। और काफ़ी सारे कपड़े इकट्ठा हो गए थे, जैसे कि मैंने बताया था कि कर्टन्स वगैरह ये सारे एक साइड पर कर्टन्स मैंने इकट्ठे किए हैं, कवर वगैरह थे। और सबसे पहले मैंने फ़ोल्ड किए हैं कर्टन्स को, एक साइड पर मैंने कर्टन्स को फ़ोल्ड करके रख दिया है। अभी मैं कर्टन्स नहीं डालूँगी। और जैसे कि आज आंधी भी आ गई थी, बहुत ज़्यादा डस्ट आई थी, इसलिए मैंने अभी कर्टन्स वगैरह नहीं डाले हैं। मैं अच्छे से इन्हें फ़ोल्ड करके इन्हें रख दूँगी, ईद से जस्ट पहले ही मैं इन्हें डालूँगी पर्दों को। और ये बेडशीट्स वगैरह मैं फ़ोल्ड करके सारी चीज़ें एक साइड पर रखते जा रही हूँ, और जो चीज़ें आयरन की नहीं हैं उन्हें मैं एक साइड पर रखते जा रही हूँ। जो कपड़े फ़ोल्ड होने हैं, आयरन नहीं होने हैं, उन्हें एक साइड पर रखते जा रही हूँ। और जो कपड़े आयरन होने के लिए थे वो भी काफ़ी सारे इकट्ठे हो गए थे आज। और कुछ नाइट ड्रेसेस थे, कुछ नाइट कपड़े थे जो फ़ोल्ड भी नहीं होने थे, ऐसे ही मैंने हैंग कर दिए थे। बट आज कपड़े बहुत सारे यूनिफॉर्म वगैरह और नाइट सूट्स और मेरे हस्बैंड के कपड़े थे, और जैसे कि हम घर भी गए थे वहाँ के भी कुछ कपड़े इकट्ठे हो गए थे। और कुर्ते वगैरह जैसे कि नमाज़ के लिए मेरे हस्बैंड वेयर करते हैं कुर्ते वगैरह, और नाइट में टी शर्ट वगैरह, तो काफ़ी सारे कपड़े इकट्ठा हो जाते हैं। तो सारे कपड़े मैं फ़ोल्ड करके रख रही थी। 3 पार्ट में मैंने इन्हें डिवाइड किया था। एक जो कर्टन्स वगैरह थे, पर्दे, बेडशीट्स और कुछ कवर्स वगैरह थे, और एक साइड पर जो कपड़े आयरन नहीं होने थे वो मैंने रखे थे, और एक साइड पर जो कपड़े आयरन होने के लिए थे वो सारे मैंने इकट्ठा करके रखे हैं। और इस तरह से काफ़ी सारे कपड़े हो गए थे। और खाना खाते टाइम भी मुझे बहुत अजीब लग रहे थे ये कपड़े फैले हुए, क्योंकि मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं है कपड़ों को इस तरह से फैला हुआ रखना रूम में, क्योंकि मेरा रूम ज़्यादा बड़ा नहीं है तो बहुत ही ज़्यादा गंदे लगते हैं कपड़े फैले हुए। और ये मेरी बास्केट काफ़ी बड़ी है, इसमें काफ़ी सारे कपड़े जो कर्टन्स वगैरह थे, पर्दे, बेडशीट्स वगैरह मैंने इसमें डाल दी है। जब मुझे डालने होंगे तब जब मुझे लगाने होंगे तब मैं निकाल लूँगी इसमें से। और सारे आयरन वाले कपड़े मैंने रख दिए हैं इसमें, और ये जो आयरन नहीं करने थे इन्हें मैंने अलमीरा में सेट करने के लिए रख दिए हैं। और उसके बाद में मैं साफ़ करने लगी हूँ गेहूँ को। और ये मेरी दिन की क्लिप है, वो मैंने आपके साथ शेयर की थी। शाम की क्लिप कुछ इस तरह से आज मैंने वीडियो एडिट की है। ये मैं बाद में दिन की क्लिप लगा रही हूँ। इसमें मैंने गेहूँ साफ़ किए थे उस टाइम, सारे कामों से फारिग होके कपड़े वगैरह वॉश करने के बाद, और जब सूख गए थे यहाँ से कपड़े हटा दिए थे मैंने, वरना डस्ट बहुत ज़्यादा जाता है गेहूँ से निकल के। और उसके बाद मेरा बेटा भी कुरान पाक पढ़ के आ गया था, और ये भी मेरे साथ ऐसे ही बैठा हुआ है। और इसको भी मैंने अपने पास ही बिठा के रखा था ताकि बच्चों को अगर थोड़ा भी टाइम दो तो वो फ़ौरन से फ़ोन पकड़ लेते हैं, या तो फिर खेलने लग जाते हैं कुछ और, कहीं शैतानियाँ करने लग जाते हैं, कहीं कुछ टॉयज़ वगैरह फैलाने लग जाते हैं। इसलिए मैंने इसको भी यहीं पर रखा है। थोड़ा थोड़ा कुछ काम बताते जा रही हूँ, जैसे कि ये एक बैग था, इसमें मुझे वो गेहूँ भरने थे, तो मैंने उसको बोला था कि इसमें गेहूँ डालो थोड़े थोड़े। तो मैंने उससे बोला था एक प्लेट लेकर आओ, इससे गेहूँ इसमें डालने हैं थोड़े थोड़े करके। तो इस तरह से बच्चों को अपने साथ लगाने से थोड़ा ये भी रहता है क्या शैतानी कर रहे हैं, इधर उधर कहीं कुछ फैला तो नहीं रहे हैं। इस तरह से अपने साथ भी लगे रहते हैं और इन्हें भी अच्छा लगता है ऐसी चीज़ें करने से। तो मैंने इसको अपने साथ में ही लगा के रखा था। और देखो ये काफ़ी मेरी हेल्प भी कर रहा था और साथ में मस्ती भी उसकी चालू थी। अपने फ्रेंड्स से वो गली में बातें भी कर रहा था और काफ़ी इसने मेरी मदद की थी। और ये काफ़ी सारे गेहूं इसने बकेट से निकाल के बैग में डाल दिए थे और मुझे इजी हो गया था बकेट को उठा के इसमें डालना, नहीं तो बहुत ज़्यादा हैवी हो जाती बकेट, मुझसे नहीं उठाई जा रही थी, बट वो मेरी बहुत ज़्यादा हेल्प करा रहा था। और उसके बाद में मैंने इसको अच्छे से बांध के एक साइड पर हमने इसे साथ में मिलके रख दिया था, क्योंकि अभी मेरे पास आटा काफ़ी सारा रखा हुआ था, मुझे अभी ये पीसने के लिए नहीं देना था। और मैंने अपने बेटे को बोला था डस्ट पेन लाने के लिए, वो छोटा वाला डस्टबिन उठा कर लेकर आया था। तो अभी फिर से वो दोबारा जाके डस्ट पेन लेकर आया है। और इसके बाद में मैंने यहाँ से अच्छे से क्लीन कर दिया है। उसके बाद में मैंने ये रात का क्लिप एक जोड़ा है, इसमें रात की वीडियो ऐड की है।
इसमें जो मेरे हस्बैंड हैं मेरी थोड़ी सी हेल्प कर रहे हैं, क्योंकि काफ़ी सारा सिलेबस था मेरे बेटे का। इसकी 13-14 बुक्स थी और 11 कॉपीज़ थी, जो कि सबको कवर करना था। हमें ब्राउन पेपर से कॉपी को कवर करना था और ट्रांसपेरेंट वाली जो पन्नी होती है उससे हमें बुक्स पे चढ़ाना था, उसको बुक्स को रैप करना था ट्रांसपेरेंट पन्नी से। तो मेरे हस्बैंड जो एक रेक्टेंगल शेप में 2 बुक्स थी उन पर कवर लगा रहे थे, जो रेक्टेंगल शेप में बुक्स थी, शायद एक या दो। और उसके बाद में मैं थोड़ी देर के लिए 5 मिनट के लिए बैठी थी यहाँ पर रेस्ट करने के लिए, क्योंकि मेरे रूम में यहाँ पर इतना स्पेस नहीं है कि हम दोनों बैठकर यहाँ पर इस तरह के कोई चीज़ कोई काम कर सकें। तो इसलिए पहले मेरे हस्बैंड 1-2 बुक्स को फोल्ड कर लेंगे, उसके बाद में मैं इन सारी बुक्स को कवर करूँगी। और ये उन्होंने 2-3 बुक्स को कवर कर दिया है। एक ड्राइंग की थी और एक शायद इंग्लिश की थी वर्क बुक। इन दोनों बुक्स को इन्होंने कवर कर दिया है। ये देखें, मैं चेक कर रही थी एक बार। और आजकल ऐसा हो रहा है कि कितना भी जल्दी जल्दी अपने काम फिनिश कर लो, बट कल के लिए पेंडिंग कुछ काम रह ही जाते हैं। और इससे ज़्यादा देर मैं फ्री नहीं बैठ सकती थी। मेरे हस्बैंड का यहाँ से काम फिनिश हो गया था, उन्होंने 2-3 कॉपी को कवर कर दिया था, जो कि मैं बता रही थी रेक्टेंगल शेप वाली थी। और उसके बाद में मैं लग गई हूँ अपने काम से, जो कि वो मेरे हस्बैंड यहाँ पर बैठे थे, तो मैं वो आयरन करने के नहीं थे कपड़े, वो सारे कपड़े अब मैं अलमीरा में रखूँगी। मेरे हस्बैंड अलमीरा के आगे ही बैठे हुए थे सामने, तो इसलिए मैं नहीं रख पाई थी। तो अब मैं सारे कपड़े अलमीरा में सेट कर रही हूँ। और कुछ कपड़े मुझे निकालने भी थे जो कि मुझे किसी को देने थे, तो वो भी मैं अलमीरा में से निकाल रही हूँ। कोई दुपट्टे थे और काफ़ी सारे कपड़े थे जो कि मुझे देने थे, उन्हें भी मैं हटा रही हूँ एक साइड पर। और दिन में भी काफ़ी सारा टाइम ये रहता है कि पारा वगैरह पढ़ना और नमाज़ वगैरह और उसके बाद खाना वगैरह, तो काफ़ी सारे काम अलग से भी होते हैं। और जैसे कि मेरे बच्चे ट्यूशन के लिए भी आते हैं और उनके फ़ौरन जाने के बाद से मुझे खाना बनाना होता है। 5 बजे मेरे बच्चे जाते हैं ट्यूशन के, और उसके बाद मुझे बहुत ज़्यादा जल्दी से अपने सारे काम ख़त्म करने होते हैं, तो वीडियो बनाने का टाइम इसलिए नहीं मिल पाता है कभी-कभी।
और यहाँ से अभी मैं यहाँ से क्लीन कर लूँगी पूरा। ये जो रोल बचे हुए थे, जितने पेपर, जितनी कॉपियाँ थीं उतने मेरे हस्बैंड ने पेपर कट करके रख दिए हैं ताकि मुझे इजी हो जाए उनको कवर करना, मुझे एक एक कॉपी के लिए कट नहीं करना पड़े पेपर। तो अभी मैं यहाँ से हटा के ये सभी चीज़ें रख रही हूँ। पहले यहाँ से मैं क्लीन करूँगी पूरा रूम। यहाँ पर पन्नी पेपर वगैरह बहुत सारी चीज़ें यहाँ फैली हुई थी, स्केल वगैरह। रूम का हाल बहुत ही ज़्यादा बुरा हो जाता है। ऐसा कुछ चीज़ यहाँ पे बैठ के करने लगो, कोई काम यहाँ पे बैठ के ऐसे करने लगो तो बहुत गंदा हो जाता है, बहुत ही ज़्यादा मैसी हो जाता है रूम में। मेरी कोशिश ये रहती है कि जितना भी मैस क्रिएट हो वो हैंड टू हैंड क्लीन मैं करती जाऊँ, फ़ौरन उसे समेटती जाऊँ, वरना बहुत ज़्यादा गंदा लगता है, बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता। और ये देखें मैंने सारी चीज़ें यहाँ से समेट ली हैं और यहाँ से मैंने क्लीन कर दिया है, क्योंकि इसके बाद हमें पढ़नी थी नमाज़। ये देखें मैंने सारा क्लीन कर लिया है और नमाज़ से फ़ारिग होने के बाद में मैं लग गई हूँ अपने इस बचे हुए काम पर, जो कि ये 2 दिन से पेंडिंग पड़ा हुआ है। और ये चिट्स मंगाई है मैंने नीम वाली, और इन चिट्स पर क्रिकेटर के फ़ोटो थे, जो मैंने ये वाले ब्राउन पेपर कवर कर चुकी हूँ कॉपी पर, और इन पर चिट्स भी मैंने लगा दी हैं, नेम वगैरह भी मैंने मेंशन कर दिया है इस पर, क्लास वगैरह। और ये मेरा हो गया कंप्लीट। और इसमें भी मुझे 1 से 1.5 घंटा लगा था। ये कॉपी 11-12 कॉपीज थी ये। और उसके बाद जो ये मेरे हस्बैंड ने कट करके रखे हैं ट्रांसपेरेंट वाली पन्नी, इसको मुझे बुक्स पर चढ़ाना था और मुझे काफ़ी टाइम लगा इसको कवर करने में, काफ़ी टाइम लगा। ये मैं 10 बजे से मैं इस काम को करने के लिए लगी थी और मुझे रात में 1 बज गया था ये कॉपीज़ को कवर करने में, कॉपी और बुक्स को सभी को। मुझे 3 घंटे पूरे लगे थे मिनिमम इस काम को करने में। ये मैं आपको फास्ट फॉरवर्ड में मैं वीडियो दिखा रही हूँ, बट बहुत ज़्यादा टाइम मेरा इसमें लगा था। और एक ही पोजीशन में बैठे बैठे बैक में भी पेन होने लगा था काफ़ी, और बट ये कवर करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी था। कल हमको डांट भी पड़ी थी इस चीज़ के लिए, तो मैंने सोचा आज इसको कंप्लीट करके ही सोना है। और फिर शहरी में भी मुझे उठना था, तो मैंने जल्दी जल्दी से ये काम फिनिश किया है। बट फिर भी 3 से 3.5 घंटे मुझे इसमें लग गए थे। और जो नीम वाली चिट्स थी वो मैंने इस ट्रांसपेरेंट वाली पन्नी के अंदर ही स्टिक की हैं।
पहले सभी चीट्स को मैंने स्टिक करके बुक्स पर और सभी पर नाम मेंशन किया है। नेम मेंशन करने के बाद में और ऊपर से ट्रांसपेरेंट वाली ये कवर मैंने इस पर चढ़ाया है। और जब बच्चे बड़े हो जाते हैं और स्कूल वगैरह जाने लगते हैं तो काफ़ी सारी चीज़ें होती हैं जो पेरेंट्स को भी टाइम से करनी पड़ती हैं, टाइम निकाल कर, या टाइम नहीं हो तो रात में भी करनी पड़ती हैं, ऐसे भी होता है, बट करनी ही पड़ती हैं ज़रूर। कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं ना, कल पे हम नहीं रख सकते, कल पे नहीं छोड़ सकते, पेंडिंग नहीं छोड़ सकते। एक से दो दिन मैंने एक से दो दिन ही मैंने पेंडिंग रखा था, बट उसको बहुत ज़्यादा डांट पड़ी, तो मैंने सोचा आज मैं इसे कर ही देती हूँ। थोड़ा टाइम लगा बट हाँ हो गया। और टाइम टेबल भी मैंने सेट करने के बाद में मैंने अच्छे से उसके बैग में सेट कर दिया था सिलेबस सारा। और मेरा बेटा भी मेरे साथ जगा हुआ था, वो भी नहीं सोया था, वो भी मस्ती कर रहा था ऐसे ही। तब तक मैं नहीं सोती हूँ तब तक वो भी ऐसे ही शैतानियाँ करता रहता है। तो इसलिए मैं कोशिश कर रही थी जल्दी जल्दी मैं ये कर दूँ ताकि उसको सुबह स्कूल भी जाना था, तो बच्चे नहीं उठ पाते हैं सुबह, इसलिए मैं कोशिश कर रही थी कि जल्दी से ये सारा काम हो जाए। और ये मैं चिट्स लगा के इस पर नेम मेंशन कर रही थी पहले, तब ये मैं कवर इसको कर रही हूँ। और मैं कोशिश कर रही थी ये जल्दी से मेरा काम फिनिश हो जाए। अगर मैं लेटूंगी, मैं सो जाऊंगी तो मेरे साथ ही मेरा बेटा भी सोता है। और अगर बच्चे लेट सोते हैं तो बहुत ही ज़्यादा नखरे करते हैं सुबह उठने में, आधा घंटा मिनिमम उन्हें उठाने में ही चला जाता है। तो इसलिए कोशिश करती हूँ कि जल्दी से वो सो जाए, और इसलिए मैं जल्दी जल्दी से अपना काम फिनिश कर रही थी। जो मैंने ब्राउन पेपर कॉपीज़ वगैरह पे कवर किया है कॉपीज़ पे, उसको मैंने स्टेपलर किया था, बट ये ट्रांसपेरेंट वाली जो मैंने पन्नी को कवर किया है बुक्स पे, इसको मैंने टेप से स्टिक किया है, टेप से स्टिक किया था मैंने, इस पे स्टेपलर नहीं लगाए थे। तो इससे थोड़ा मेरा टाइम और ज़्यादा एक्स्ट्रा खर्च हुआ है इसमें, क्योंकि स्टेपलर से हमें इतना टाइम नहीं लगता है और सेलो टेप से हमें बहुत ज़्यादा टाइम लगता है। इसको बार बार हमें कट करके एक एक को एक एक हमें चिपकाना पड़ता है, एक एक को स्टिक करना पड़ता है टेप को, और काफ़ी सारी टेप्स हमें लगानी पड़ती हैं एक साइड पर, एक ही बुक्स पर काफ़ी सारी टेप लगानी पड़ती हैं।
कट करके। और स्टेपलर से काम जल्दी हो जाता है और इसलिए इसमें कुछ टाइम एक्स्ट्रा लगा था मेरा। बट मुझे बुक्स पे स्टेपलर नहीं लगाना था, थोड़ा मुझे सेफ़ नहीं लगता है स्टेपलर। अब की बार मैंने ब्राउन पेपर जो कॉपीज़ पे चढ़ाया था उसमें मैंने स्टेपलर लगा दिया है, बट इससे पहले मैं कभी स्टेपलर नहीं लगाती हूँ कॉपीज़ पे ना बुक्स पे। अभी मेरा बेटा थोड़ा समझदार हो गया है, थोड़ा बड़ा हो गया है, तो मैंने ये सोच के थोड़ा स्टेपलर वगैरह मैंने लगा दिया है इस बार। बट इससे पहले मैं टेप ही लगाती थी, सेलो टेप, चाहे कॉपी हो चाहे बुक्स हो, हर किसी पे मैं टेप्स लगाकर ही कवर किया करती थी। स्टेपलर के पिंस का थोड़ा डर होता है कि बच्चे हाथ में नहीं मार लें, कहीं हाथ में नहीं लगा लें चोट, कोई इंजरी ना हो जाए, और इसलिए मैं स्टेपलर नहीं यूज़ करती थी इसकी बुक्स वगैरह पे। और मैंने थोड़ी कोशिश भी की थी लगाने की, थोड़ी मैंने कोशिश भी की थी ब्राउन पेपर को टेप से कवर करने की, बट टेप वहाँ पे स्टिक नहीं हुई थी कॉपीज़ पे, तो मैंने उसको छोड़ दिया था। फिर मैंने स्टेपलर किया था और फिर ट्रांसपेरेंट वाली ये जो पन्नी मैंने चढ़ाई बुक्स पे, तो इस पे स्टिक हो गई थी सेलो टेप ईज़िली। तो मैंने यहाँ पर सेलो टेप से कवर चढ़ाए हैं ये स्टिक करके, जो कि मेरे पास कट करने के लिए छोटी सी मशीन है, तो मेरा काम और भी ज़्यादा जल्दी हो गया था, अदरवाइज़ बहुत ज़्यादा टाइम लग जाता मुझे, क्योंकि सीज़र से कट करके तो काफ़ी सारा टाइम लग जाता है, यहाँ तो फ़ौरन फटाफट से कट हो रहा था। जो कि मेरा बेटा 4th class में है और मुझे लगता है कि राइटिंग बुक होनी नहीं चाहिए 4th class में, क्योंकि इतना सारा वर्क उन्हें मिलता है राइटिंग का कि उन्हें उनका वो ही कवर नहीं हो पाता है, काफ़ी सारा वर्क उन्हें मिलता है। मैं इस टॉपिक पर बात भी करके आई थी स्कूल में, तो बट कोई फ़ायदा नहीं हुआ। उन्हें कुछ सिलेबस एक्स्ट्रा भी लगाना होता है, सिलेबस के साथ कुछ बुक्स उन्हें एक्स्ट्रा भी रखनी होती हैं। बट मेरे हिसाब से ऐसा होना चाहिए कि बच्चा जितना कवर कर सके उतनी ही हमें बच्चे को बुक्स वगैरह देनी चाहिए। इतनी सारी बुक्स थी उसकी कि कई सारी बुक्स ऐसी भी होती हैं साल के लास्ट तक कि वो नहीं कवर कर पाते हैं, बुक्स में काम भी नहीं मिल पाता है, बुक्स में वर्क भी नहीं मिलता बच्चों को। तो ये चीज़ मुझे थोड़ी ठीक नहीं लगती है, बट क्या कर सकते हैं।
और यहाँ पर मैं थक गई थी तो मैं थोड़ी देर के लिए मैंने बैठ गई थी। मेरी टांगें दर्द करने लगी थी बहुत ज़्यादा, तो मैं ऐसे ही सीधे करके बैठ गई थी। और ये मेरी छोटी सी मशीन है टेप वाली, जो टेप को कट करने के लिए यूज़ में होती है, तो इसको मैं रखती हूँ। ज़्यादातर गिफ्ट वगैरह रैप करने होते हैं तो मैं घर पे ही करती हूँ ये सारी चीज़ें। तो ये छोटी छोटी सी चीज़ें मैं रखती हूँ। और अब मैं यहाँ से समेटने लगी हूँ फ़ौरन, क्योंकि टाइम बहुत ज़्यादा हो गया था, 1 से 1:30 का टाइम हो रहा था। तो ये सारी बुक्स को मैं एक बार चेक कर रही हूँ ठीक से और इनको मैं एक साइड पर रखते जाऊँगी। और एक होमवर्क डायरी नहीं मिली थी अभी, उसे वहाँ पे ख़त्म हो गई थी, फिनिश हो गई थी, तो अभी वो रहती है, उसे मैं बाद में कवर कर दूँगी। बट टाइम टेबल मेरे पास था बेटे का, तो मैंने उसके अकॉर्डिंगली सेट कर दिया था उसका टाइम टेबल और बुक्स वगैरह, और उसके हिसाब से ही मैंने बैग में उसके सेट किया था। और जितनी भी बुक्स और कॉपीज़ बचती थी टाइम टेबल सेट करने के बाद में, उनको मैंने बुक शेल्फ पर रख दिया था। और ये सारी जो चीज़ें थी, पन्नी और पेपर वगैरह, सारा बहुत सारा कचरा इकट्ठा हो गया था इस सबको। बट अभी मुझे झाड़ू नहीं लगाना था तो मैंने ऐसे ही समेट लिया था सारा। और ये देखिए मेरे बेटे को, वो बिल्कुल सोने के लिए तैयार नहीं है। अब जल्दी से मैं सोने के लिए जा रही हूँ ताकि ये भी सो जाए और फिर सुबह में स्कूल भेजना था उसको। और मेरे हस्बैंड भी काफ़ी देर पहले ही सो चुके हैं। और अगर आज की मेरी वीडियो आपको थोड़ी सी भी पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, कमेंट्स कीजिएगा और सब्सक्राइब करना ना भूलें। खुश रहें, आबाद रहें और दुआओं में मुझे याद रखें। अल्लाह हाफिज़।
Dum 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 dum.